Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में आप लोग को समझाऊंगी कि कैसे इतनी फुल हेयर ग्रोथ में एकदम परफेक्ट Eyebrow threading बनानी है, बिना कोई आईब्रो को ऊपर नीचे किए और ना ही ज़्यादा कुछ ताम झाम किए। तो देखिए ये क्लाइंट है हमारी जो कि फ़र्स्ट टाइम अपने लाइफ में अपनी आईब्रो बनवा रही है पार्लर पे। इसके पहले ये अपने हाथ से ही जो आईब्रो की चिमटी होती है उससे अपनी आईब्रो बनाती थी या फिर ब्लेड से बना लेती थी। तो इनके हेयर्स है ना बहुत ज़्यादा कड़क कड़क हैं। तो अभी देखिए हमने स्टार्ट करने से पहले एक्सेस हेयर को कट कर लेंगे। स्टेप बाय स्टेप अगर आप आईब्रो करेंगे तो थोड़ा सा आपका काम ईजी हो जाता है। अब उसके बाद देखिए हमने कट कर लिया एक्सेस हेयर को, पाउडर लगा लिया है। अब हम स्टार्ट करेंगे नीचे से। देखिए जब भी हम आईब्रो बनाते हैं, अगर मोटी आईब्रो को बनाते हैं ना, तो सबसे पहले आप नीचे से स्टार्ट करिए, कोशिश करिए, क्योंकि ये बेस्ट तरीका होता है परफेक्ट Threading बनाने का। तो मैं नीचे से स्टार्ट कर रही हूँ और नीचे हमारा देखिए गाइडलाइन बनाना होता है। गाइडलाइन के हिसाब से अगर आप काम करेंगे तो आपकी आईब्रो उतनी ही परफेक्ट बनेगी। तो देखिए गाइडलाइन बनाने के लिए ना हमारे पास अच्छी खासी हेयर ग्रोथ होनी चाहिए। तो इसीलिए जब हैवी हेयर ग्रोथ वाला क्लाइंट आता है तो सबसे पहले आप नीचे से स्टार्ट करेंगे और ज़्यादा आईब्रो को पतली भी नहीं करेंगे हम, ना ज़्यादा मोटी करेंगे, मीडियम में रखेंगे। तो देखिए हमारी गाइडलाइन बन गई है। गाइडलाइन को फॉलो करते हुए हम पॉइंटेड वाले एरिया तक पहुंच गए हैं। अब यहाँ से हम थोड़ा सा क्रॉस करेंगे थ्रेड थ्रेड के धागे, मतलब धागे को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक्सेस हेयर जो है साथ ही साथ हम क्लीन करते जा रहे हैं। इनके जो हेयर्स थे वो बहुत ज़्यादा कड़क थे, इसलिए थोड़ा सा जो है मुश्किल से निकल रहे थे। फिर भी ऐसे कड़क हेयर में ना आपको फटाफट Threading करनी है, स्लो बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो जब आप स्लो धागा चलाएंगे ना तो क्लाइंट को बहुत ज़्यादा पेन महसूस होता है। तो ऐसे आपको झटके में निकालना है हेयर्स को। तो देखिए देखते देखते हमारा नीचे का आईब्रो कंप्लीट हो चुका है। अब ऊपर देखिए हमने कितना कम कम हेयर लिया है। और जब भी आप आईब्रो बनाते हैं ना तो ऊपर जब बनाते हैं तो बहुत से लोगों का ना आईब्रो उड़ जाता है गलती से। तो क्या गलती करते हैं, या फिर मैं आपको एक टिप देती हूँ कि आप लोग क्या करना है, जब आप ऊपर की आईब्रो बनाते हैं ना तो जब मुंह का धागा खींचते हैं तो दोनों हाथों को ऊपर की तरफ पुश करें। आप ध्यान से नोट नोटिस करिए कि देखिए मैं कैसे धागे को दोनों हाथों को पुश कर रही हूँ ऊपर की तरफ। इससे क्या होता है, आईब्रो का जो हेयर होता है ना वो सेफ होता है, वो उड़ता नहीं है, ठीक है। और नीचे की तरफ जब बनाते हैं तो आपको पलकों की तरफ पुश करना है दोनों हाथों से। तो देखिए देखते देखते हमारी आईब्रो कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसे रीचेक करेंगे कि कहाँ से ऊपर नीचे लग रही है। तो हमें नीचे से ना थोड़ी सी फिनिशिंग कम नज़र आ रही थी और शेप हमें थोड़ा सा उठा के चाहिए था। तो जब भी कोई क्लाइंट कहता है कि हमें थोड़ी सी उठा के शेप दीजिए, तो आपको ना पॉइंटेड वाली एरिया को थोड़ा थोड़ा सा डीप लेके जाना है, ऊपर की तरफ लेके जाना है। जितना आप डीप करोगे उतनी आईब्रो आपकी उठी हुई सी दिखाई देगी। ध्यान रहे बहुत ज़्यादा डीप नहीं करना, नहीं तो आईब्रो बहुत ज़्यादा अजीब दिखेगी और ख़राब हो जाएगी। तो देखिए हमारी आईब्रो एक बन चुकी है। अब हम स्टार्ट करेंगे दूसरी आईब्रो को बनाना। पहले इसे हम रीचेक कर रहे हैं। रीचेक करने के बाद कहीं भी छोटे मोटे हेयर दिखाई देंगे तो हम उसे पहले क्लीन करेंगे, तभी जाके हम दूसरी आईब्रो बनाएंगे। देखिए जी, पहली आईब्रो अगर हमारी जितनी परफेक्ट बनी रहेगी तो उसी को देखते हुए हमें दूसरी आईब्रो भी बनानी होती है। तो हमारी पहली आईब्रो बन चुकी है। अब देखिए यहाँ पे इनके इन्होंने ना अपने सारे आईब्रो को उड़ा दिया था और एक बार जब उड़ जाती है ना आईब्रो तो बहुत टाइम लगता है उसको हेयर ग्रोथ को आने में। तो हम देखिए अब यहाँ पे थोड़ा सा काम हमारा मुश्किल हो गया है क्योंकि यहाँ पे हेयर ग्रोथ यहाँ पे ज़्यादा नहीं है, ठीक है। कॉर्नर में बहुत सारे हेयर्स हैं तो, लेकिन आगे तो है नहीं, तो हमने क्या करना है, सिर्फ एक्सेस हेयर में हमें गाइडलाइन बना के पहले रफ टफ सा आईब्रो बना लेना है। जिस भी आईब्रो में आपको लगे कि हेयर ग्रोथ कम है या आईब्रो उड़ी हुई है, पहले आप एक्सेस हेयर को क्लीन करें, क्योंकि अगर आप उसे परफेक्ट बनाने की कोशिश करेंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट आईब्रो जो होगा पतला हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे बताए हुए तरीके से जब आप आईब्रो करेंगे तो आपसे गलती नहीं होगी। अब देखिए नीचे से हमने एकदम क्लीन कर लिया है, एक शेप में दे दिया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम डीप करेंगे, डीप करना ज़रूरी है, नहीं तो आईब्रो उठी हुई सी नहीं दिखाई देगी। तो हमने देखिए थोड़ा सा डीप किया है, ज़्यादा नहीं किया है। अब हम इसे छोड़ेंगे, अब देखेंगे फ्री छोड़ के ही आपको चेक करना है, क्योंकि आपका नेचुरल शेप जो होता है वो फ्री छोड़ने पे आता है ना, तो आपको फ्री छोड़ के एक बार चेक करना है आगे से खड़े होके। फिर जहाँ से आपको दिख रहा है कि आईब्रो नीचे लग रही है, गाइडलाइन के नीचे जितने भी हेयर दिखाई दे रहे हैं उनको एकदम ध्यान में रखिए, और जब स्ट्रेच करते हैं ना तो उन्हीं उन्हीं हेयर को ही निकालना है, इससे ज़्यादा और कोई भी हेयर को नहीं निकालना है, ठीक है। तो आपको याद रखना ज़रूरी है कि कौन सा हेयर जो था वो हमारी आईब्रो को जो है फिनिशिंग नहीं दे रहा था। तो देखिए अब हमने चेक कर लिया है, तो अब हमने निकाल लिया है उस उस हेयर को। अब देखिए आपको उतनी फिनिशिंग नहीं दिखाई देती होगी। अभी देखिए जब हम ऊपर की आईब्रो का शेप दे लेंगे ना तब जाके हमारा फाइनल रिजल्ट दिखाई देता है। और जब भी हम मेकअप करते हैं ना तो मेकअप उतना खिल के नहीं दिखता है। क्यों? क्योंकि देखिए जब मेकअप कर लेते हैं तब ज्वेलरी पहननी होती है, लहंगे डालने होते हैं, तब जाके जब फाइनल रिजल्ट होता है तब उसमें जो होता है कमियां वो छुप जाती है, ठीक है। तो हर काम में ऐसे ही होता है, आपको पहले अपने काम को परफेक्ट बना लेना है, जिसमें कमियां हैं उसको थोड़ा सा साइड में रख के बाकी के कार्य कामों को परफेक्ट करके तब जाके जहाँ पे कमी लगती है वहाँ पे आपको जो है सुधार करने की ज़रूरत पड़ती है। अब देखिए हमने ऊपर से threading बना ली है, अब हम चेक कर रहे हैं आगे खड़े होके। तो देखिए हमें यहाँ से ना दो तीन हेयर जो थे ये आईब्रो के शेप को डिस्टर्ब कर रहे थे, तो हमने क्या किया है इन्हीं हेयर को एक एक करके निकाल रहे हैं।
ये देखिए ज़्यादा नहीं निकालेंगे। यहाँ पे भी देखिए हमारा आईब्रो गैप मतलब डीप नहीं दिख रहा था, थोड़ा सा फिनिशिंग में नहीं आ रही थी आईब्रो। तो अब हम यहाँ पे क्लीन कर रहे हैं। एक साथ बहुत सारे हेयर को नहीं निकालना है, फिनिशिंग वाला काम जो होता है हमारा एक एक आईब्रो में ही होता है, छोटे छोटे पार्ट में होता है, ठीक है। अब यहाँ से ये दो हेयर हमें लाइन के नीचे दिख रहे हैं। आप लोग को भी नोटिस में आ जा रहे होंगे कि कौन से आईब्रो नीचे दिख रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही आप चेक कर करके ही अपने आईब्रो को शेप देंगे। तो देखिए हमारा फाइनल लुक ये रहा है। आप लोग को ये ट्यूटोरियल कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप डीप में समझना चाहते हैं Threading कैसे बनाई जाती है तो मैंने क्लास ले रखी है, तो आप लोग प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करिएगा। तो चलिए मिल।